नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती बर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे channel Rupa green green garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है कि गुलदाउदियों को, गुलदाउदी को अगले साल के लिए हम किस प्रकार सेव करके रखें ताकि हम जब कटिंग लगाएँ तो हमारी गुलदाउदी के प्लांट सेव हो जाएँ। तो चलिए दोस्तों, उसी के विषय में मैं आज आप लोगों से बात करूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारे कुछ गुलदाउदी के प्लांट हैं। और दोस्तों, वैसे तो गुलदाउदी का काफ़ी दिन पहले ही सीज़न ख़त्म हो गया है। ज़्यादातर दिसंबर और जनवरी के महीने तक के रहता है गुलदाउदी का पीरियड। लेकिन कुछ कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो बाद तक के फूल देते हैं, जो पिछली बारी के जो होते हैं, सेकंड बारी के, तो उसमें फ्लावरिंग चालू होती है और फरवरी कहीं कहीं तो आधी फरवरी निकल जाती है जब तक के भी उसके फूल अच्छे बने रहते हैं। और मैंने यही पीछे बाद में लिए थे वो प्लांट, तो वो मेरे अभी तक के सही थे उसके फ्लावर, और अब स्पेंड हुए हैं, तो उसी के लिए मैं वीडियो बना रही हूँ। वैसे काफ़ी लोगों ने इसको सेव करके रख लिया होगा, लेकिन कुछ भाई बहनों ने अगर सेव नहीं किया है तो उसके लिए ये वीडियो बहुत ही अच्छा कारगर है। तो दोस्तों चलिए आज मैं बताती हूँ। तो ये है हमारे गुलदाउदी के प्लांट, और इसके फूल भी देखिए ख़राब हो गए हैं, अब इसके फूल सूखने लगे हैं। ये देखिए, ये और ये सभी के फूल सूख रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस विषय पे वीडियो बना लूँ और आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँ। ये देखिए, ये सारे फूल सूखने लगे हैं। और दोस्तों, इसको पहचानने का एक ये है कि हमारे जो प्लांट है अब अब फूल नहीं देंगे और ना ही अच्छे से सरवाइव करेंगे, क्योंकि इसकी जो नीचे नीचे की जो स्प्राउट है, ये देखिए, ये जो नई ग्रोथ आने लगती है तो इसका मतलब प्लांट बताने लगता है कि अब हमको यहाँ से कट कर दो और हमारी कटिंग कर दो ताकि हम नई ग्रोथ फिर से चालू कर दें। ये देखिए, ये सब इसमें ये नई ग्रोथ आ गई है, तो इसका मतलब यही है कि हमें इसको कटिंग कर देना चाहिए। और फिर ये कुछ प्लांट मेरे यहाँ है, ये देखिए यहाँ, ये मैंने कर नहीं पाई थी कि मैं वीडियो बनाऊँ, उसके लिए मैंने रखा था ये। तो दोस्तों अब क्या करना, ये नए नए सब निकलने लगे हैं हमारे। तो सबसे पहला काम तो ये है कि हमें यहाँ से कट कर देना चाहिए। और कटिंग करने का सही ढंग क्या है, ये भी मैं बताती कि हमको यहाँ से नहीं, वैसे कई कई लोग डबल से फूल लेते हैं, पर वो फूल इतने अच्छे नहीं आते हैं तो हमें डबल से फूल लेने का कोई मतलब नहीं होता है। इसको हमें पिछले आ, आने वाले सीज़न के लिए सेव करना ही मुनाफिक है। जैसे ये देखिए ये डबल से आए हैं डबल से इसकी ये कलियाँ बन गई है लेकिन कलियाँ फूल आते आते काफ़ी टाइम हो जाएगा और फिर वो सही से सरवाइव भी नहीं करेंगे क्योंकि मैंने पहले भी डबल से फूल लिए हैं इसके। तो हमको कट कहाँ से करना है? एकदम नीचे से कट करना बस हमें दो तीन इंच ऊपर छोड़ना है बाकी नीचे से कट कर देना है। ये। यहाँ से हम कट कर देंगे तो ये जो नीचे की जो स्प्राउट निकल रही है वो बहुत ही अच्छे से निकलेगी। ये देखिए आपको दिख रही होगी ये ये स्प्राउट। तो हमें पूरा प्लांट को यहाँ से कट करना चाहिए, एकदम नीचे से करना है ताकि उसकी जो नई नई ग्रोथ है वो अच्छे से उभर के आ जाए। बस इतना इतना छोड़ना चाहिए क्योंकि इसको ज़्यादा ऊपर तक रखने का कोई मतलब नहीं, इसमें अब कोई ऐसे सूट्स नहीं आएगी ज़्यादा। नीचे से ही जो शकर बोलते हैं इसको, जो शकर निकलती है, यही हमारे कटिंग के काम आती है। ये जो शकर निकल रही है ना यही, और ये जो निकल, ये जो हमने काटी है इसको हम कटिंग लग बना लेंगे तो इसकी जैसे इतना लंबा है तो इसकी हम दो से तीन कटिंग बना लेंगे और कटिंग भी लगा सकते हैं, कटिंग भी अच्छे से लग जाएगी। तो दोस्तों हम सारे प्लांट की यहाँ से कट कर लेंगे इस प्रकार। सभी प्लांट की हम यहाँ से कटिंग कर लेंगे। मैं पूरे काट करके फिर आप लोगों को बताती हूँ। और इनको फेंकिएगा नहीं, ये कटिंग करने है, यहाँ से ये चीज़ काट के और फिर ये हमारी एक कटिंग बन सकती है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने सभी प्लांट की ये कट कर ली है और कुछ ये सभी में शक्कर भी निकल चुके हैं पहले से ही, ये सभी प्लांटों में शक्कर निकल चुके हैं। तो फिर हम क्या करेंगे कि हम अच्छे से गुड़ाई कर लेंगे इसकी, इसको कटिंग करके और अच्छे से गुड़ाई करके, और फिर हम कोई भी फंजीसाइड लेंगे, कोई भी फंजीसाइड आप लेके, ये मैंने यहाँ पर ट्राइकोडर्मा लिया है फंगस के लिए कि हमारे जो कटिंग करी है वो प्लांट में फंगस ना लगे। और कटर को भी आप अच्छे से साफ़ कर लीजिए, कर लीजिएगा, सैनिटाइज कर लीजिए ताकि कोई फंगस वगैरह ना लगे, कोई कीटाणु ना रहे हमारे कटर में। तो ये आप कर लीजिएगा और कोई भी फंजीसाइड इसमें अच्छे से आधा चम्मच या एक चम्मच बस इस प्रकार में ऐसे मिट्टी के ऊपर से ऐसे डाल दीजिए। अभी मेरे पास चम्मच नहीं है, नहीं तो आप चम्मच का यूज़ कर लीजिए। चम्मच से ऐसे डाल के फिर से हमारी मिट्टी को ऊपर नीचे करके इस प्रकार कर दीजिए। और फिर आप क्या कीजिए कि कोई भी फर्टिलाइज़र इसमें ऐड कर दीजिए। चाहे तो आप गोबर खाद दे सकते हैं या सरसों की खली का लिक्विड फॉर्म में, वो भी सबसे बेस्ट होता है सरसों की खली का। वो अगर हो लिक्विड मेरे पास अभी बना नहीं है तो मैं बाद में इसमें ऐड करूँगी। और या तो आप बर्मी कंपोस्ट यूज़ कीजिए या आप डीएपी भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है हमारे जो नई नई प्लांटों की ग्रोथ के लिए डीएपी भी अच्छा है। तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारा 10 से 12 इंच का गमला है तो उसमें 8-10 दाने काफ़ी होते हैं। तो हमें इस प्रकार ये इतने से दाने ले लेकर और फिर जड़ों के आसपास हम यूँ इस प्रकार हम डाल देंगे, बीच में नहीं डालेंगे, जड़ों के आसपास हम डाल के, और या तो आप मिट्टी कवर कर दीजिए या तो फिर ऊपर से ऐसे ही कोई टूल से लेके ऊपर नीचे मिट्टी कर देंगे। फिर क्या होगा, इसमें पानी डाल देंगे और फिर हमें इसको छोड़ देना है। हमें इसमें फिर पानी डाल देना है और फिर हमें इसको छोड़ देना। फिर क्या होगा, इसमें नई नई जो शक्कर निकलेगी, ये जो नई नई सूट्स निकलेगी, उसमें फिर हम कटिंग लगाने में काम में आएगी। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। धन्यवाद।